इस प्रेस वार्ता में आप सभी पत्रकार बंधुओं का स्वागत, अभिनंदन। स्वागत, अभिनंदन के साथ साथ मैं आप लोगों का धन्यवाद भी करना चाहता हूँ। आप समय समय पर हमारी किसानों से संबंधित जो समस्याएँ होती है, जिनको लेकर हम केंद्र और प्रदेश सरकार के समक्ष अपनी बात रखते हैं, ऐसे विषयों को किसानों और बागवानों तक पहुंचाते हैं और समाज में जो भी घटनाएँ घटती है, उन सभी विषय को आपके माध्यम से वो देखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। मेरे साथ आज प्रेस वार्ता में प्रदेश मीडिया टीम से रमा ठाकुर जी और सुदीप महाजन जी भी उपस्थित है। साथ ही साथ मेरे सहयोगी प्रदेश प्रवक्ता भाई छविंदर पाल जी और मीडिया सह प्रभारी भाई अमित जी भी उपस्थित है। साथियों, सेवा सुशासन और गरीब कल्याण के साढ़े नौ वर्ष बीतने के बाद 2014 में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसानों से वादा किया था कि 2022 तक किसानों की आय को दोगुना किया जाएगा। उस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए किसानों, मजदूरों और श्रमिकों के लिए जिस तरह से केंद्र सरकार ने गरीब कल्याण के लिए योजनाएँ बनाई, निश्चित रूप से दो टर्म जो मोदी जी के निकले, किसानों, बागवानों और मजदूरों ने उसका लाभ भी लिया। वो चाहे सालाना हर किसान के खाते में छह हजार रुपए किसान सम्मान निधि के रूप में आते हैं। पूरे देश के साथ साथ हिमाचल प्रदेश के भी आठ लाख परिवार उस योजना से लाभान्वित है। चाहे कृषि सिंचाई योजना हो, चाहे सोलर फेंसिंग और सोलर बाड़ की योजना हो, जिस तरह से बेसहारा गौवंश सड़कों पर घूमता है, उनके लिए भी गौ सेंचुरी बनाना, किसानों और बागवानों के लिए जिस तरह से योजनाएँ बनाई है, हिमाचल प्रदेश का किसान और बागवान मोदी जी के इन एहसानों को नहीं भूलेगा और निश्चित रूप से आने वाले चुनाव में मोदी जी का धन्यवाद के रूप में, अपने वोट के रूप में मोदी जी की झोली में हिमाचल प्रदेश की चारों सीटों को देने वाला है। साथियों 2014 में जहाँ देश का बजट पच्चीस हजार करोड़ रुपए था, मोदी जी के नेतृत्व में बढ़ते हुए आज एक लाख पच्चीस हजार करोड़ इस देश का कृषि और बागवानी का बजट है। हिमाचल प्रदेश में पूर्व में हमारी सरकार रही, माननीय जयराम ठाकुर जी के नेतृत्व में आप सब लोग उस दिन के गवाह है। शिमला के ढली सब्जी मंडी के अंदर 248 करोड़ की 22 योजनाओं का जो उन्होंने शिलान्यास करवाया और आज हिमाचल प्रदेश में सारी योजनाएँ धरातल पर उतर चुकी है। वो चाहे पुरानी सब्जी मंडियों के रखरखाव को लेकर हो, चाहे नई सब्जी मंडियाँ बनाने की बात आती हो, इन सभी विषयों को लेकर आज सारी सब्जी मंडियाँ काम कर रही है। और हिमाचल प्रदेश के किसानों और बागवानों को जिस तरह से आज तक हिमाचल प्रदेश से बाहर सेब बेचने जाना पड़ता था, आज हिमाचल प्रदेश के अंदर मंडियों का जाल बिछा है। पूर्व में जब जब हमारी सरकार हिमाचल प्रदेश में रही, हमेशा भारतीय जनता पार्टी किसानों और बागवानों की पक्षधर रही है। साथियों, आज हिमाचल प्रदेश में जिस तरह से कांग्रेस की सरकार सत्ता में तो आ गई, परंतु जिस तरह से किसानों और बागवानों के साथ धोखा किया, उस बात को किसान और बागवान भुला नहीं पा रहा है। चुनाव के समय जब कांग्रेस की सरकार जब सत्ता में आई, उससे पहले जब चुनाव के समय लोगों के बीच ये लोग गए, केंद्र के भी कांग्रेस के बहुत सारे नेता हिमाचल प्रदेश में आए, बड़े बड़े बातें की गई, लुभावने वादे किए गए कि किसान अपनी फसल की स्वयं कीमत तय करेगा, परंतु आज तक किसी भी मंडी के अंदर किसान अपनी फसल का जो दाम है तय नहीं कर पा रहा है। और जिस तरह से पिछले सीजन में प्रदेश की सरकार ने एक तुगलकी फरमान जारी किया कि किसान और बागवान अपना सेब किलो के हिसाब से बेचेंगे, अनन फनन में सरकार ने निर्णय तो ले गया परंतु व्यवस्था नहीं बनाई। हिमाचल प्रदेश में पिछले वर्ष सिर्फ एक करोड़ अस्सी लाख पेटियाँ सेब की हुई। इतनी कम फसल होने के बावजूद भी हिमाचल प्रदेश की सरकार फसल बेचने में नाकाम रही। और एक बात की बड़ी हैरानी होती है कि एचपीएमसी को सेब खरीदने के लिए मंडियों में भेजा गया। और मैं पूछना चाहता हूँ बागवानी मंत्री और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री से कि आपने एचपीएमसी के माध्यम से सेब को खरीदने की बात कही, अभी तक आपने एचपीएमसी और हिमफेड के माध्यम से जो एमआईएस के कांटे हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में लगे हैं, अभी तक उनकी पेमेंट आप नहीं कर पाए। वो हमारा सी ग्रेड सेब जो एमआईएस में जाता है, तो आप ए ग्रेड सेब को एचपीएमसी के माध्यम से खरीदने की बात कर रहे हैं। और एक फरमान इन्होंने और जारी आजकल किया है कि हम यूनिवर्सल कार्टन लागू करेंगे, उसकी नोटिफिकेशन कर दी। भारतीय जनता पार्टी की पूर्व सरकार स्वर्गीय नरेंद्र बरागटा जी ने इस विषय को उठाया था और उन्होंने यूनिवर्सल कार्टन की बात की। भारतीय जनता पार्टी यूनिवर्सल कार्टन की पक्षधर है, परंतु जिस तरह से आज कांग्रेस की सरकार ने नोटिफिकेशन की है और अभी तक इनकी स्थिति स्पष्ट नहीं है कि यूनिवर्सल कार्टन ये कब लागू करेंगे। और आज पेटी बनाने वाली जो ट्रे और पेटियाँ बनाने वाली जो फैक्ट्रियाँ हैं वो असमंजस में है कि यूनिवर्सल कार्टन बनाए या टेलीस्कोपिक कार्टन बनाए। और मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ, माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहता हूँ, माननीय बागवानी मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ, आपने नोटिफिकेशन तो कर दी है, अभी भी जो हमारा क्वालिटी एप्पल है वो अभी भी 10 किलो के बॉक्स में जाता है।
और जो हमारा बी और सेकंड ग्रेड सेब है, क्या आप उसको भी यूनिवर्सल कार्टन में ही भेजना चाहते हैं? इस बात को आप स्पष्ट करें, क्योंकि जो किसानों और बागवानों का मानना है कि जो हमारा सेकंड ग्रेड सेब है वो यूनिवर्सल कार्टन में भारा नहीं खाता। और दूसरी बात, इन्होंने कहा कि हम एपीएमसी एक्ट में संशोधन करेंगे। आचार संहिता लगने से दो दिन पहले इन्होंने नोटिफिकेशन किया, चार जून तक हिमाचल प्रदेश के अंदर आचार संहिता है और पंद्रह से बीस जून के बाद हिमाचल प्रदेश के अंदर अर्ली जून शुरू होता है। क्या तब तक यूनिवर्सल कार्टन मार्केट में आएगा? मैं इस बात को सरकार से पूछना चाहता हूं। मैं अपने प्रवास के दौरान हिमाचल प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में जाता हूं तो हिमाचल प्रदेश का किसान बागवान पूछता है, अपने घोषणा पत्र में इन्होंने चुनाव के समय कहा कि हम किसानों और बागवानों से दो रुपए किलो गोबर खरीदेंगे, फिर अपने वादे से मुकर गए। अब कहते हैं कि हम खाद खरीदेंगे। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहता हूं, वो कौन सी खाद है जिसको आप दो रुपए किलो के हिसाब से किसानों से खरीदना चाहते हैं? क्या सरकार ऐसी कोई खाद बना सकता है कि जो दो रुपए किलो के हिसाब से मिले और हिमाचल प्रदेश का किसान और बागवान ऐसी खाद खरीदने के लिए तैयार बैठा हुआ है? इन्होंने दूध खरीदने की बात कही, हर किसान परिवार से हम सौ रुपए किलो भैंस का दूध और अस्सी रुपए किलो गाय का दूध खरीदेंगे। मैं पूछना चाहता हूं कि अभी तक सरकार ने कितने किसानों से सौ और अस्सी रुपए के हिसाब से दूध खरीदा है? हिमाचल प्रदेश के बिजली उपभोक्ताओं से वादा किया कि हम तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे। जो बिजली फ्री मिल रही थी उसको भी बंद करवा दिया। कांग्रेस हमेशा किसानों के साथ धोखा करती है, कांग्रेस किसान विरोधी है। साथियों, आप लोगों को ध्यान होगा, आपदा के समय बारिश के कारण किसानों की फसलें बह गई। पच्चीस सौ करोड़ का नुकसान हिमाचल प्रदेश के अंदर हुआ, चाहे वो मौसम के कारण हुआ, चाहे ओलावृष्टि के कारण हुआ।
मैं इनके घोषणा पत्र में देख रहा था कि हम किसानों की जो फसल का नुकसान होगा उसकी भरपाई करेंगे। क्या आपने बीते वर्ष जो नुकसान हुआ, अभी तक आपने कितना पैसा किसानों को दिया? मैं इस बात को भी सरकार से पूछना चाहता हूं। साथ ही साथ जिस तरह से आपदा में सड़कें खराब होने के कारण किसान अपनी फसल को समय पर मंडियों में नहीं पहुंचा सके, ऐसे में किसान ने मजबूरन अपना सेब नाले में बहा दिया और ऐसे किसान पर एक लाख का जुर्माना करना यह किसानों के साथ सरासर धोखा है। भारतीय जनता पार्टी हमेशा किसानों की पक्षधर रही है, किसानों और बागवानों की हर समय मदद की है और भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के नाते जो हमारी जिम्मेदारी बनती थी हमने समय समय पर सरकार के समक्ष रखी है और केंद्र की सरकार ने जो भी किसान कल्याणकारी और मजदूरों की योजनाएं बनाई हैं, उन योजनाओं को समय समय पर किसानों बागवानों तक पहुंचाना ताकि किसान और बागवान उसका लाभ ले सके। ऐसा करके हम अक्सर किसानों के बीच रहते हैं, किसानों की समस्याओं को सरकार तक पहुंचाना और सरकार की योजनाओं को किसानों तक ले जाना, इस कड़ी में किसान मोर्चा काम करता है। आप लोग आज की इस प्रेस वार्ता में हमारे आग्रह पर शामिल हुए, आपने हमारा निमंत्रण स्वीकारा, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
संजीव जी, आपने बोला मोदी जी ने 2022 में किसानों की आय दुगना करने की बात कही थी, कितनी आय दुगना हुई? और बात करें तो किसान और बागवान सड़कों पर क्यों थे, क्यों धरना प्रदर्शन सड़कों पर?
देखिए, मोदी जी ने 2014 में कहा कि हम किसानों की आय को दुगना करेंगे। निश्चित रूप से जिस तरह से रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, जहां पर दो दो तीन तीन दिन हमारा फसल को ले जाने में लगते थे, आज सुबह हम अपनी फसल को गाड़ी में लोड करते हैं और शाम तक मंडी में पहुंचते हैं। और किसान सम्मान निधि के रूप में जिस तरह से मोदी जी ने किसानों की मदद की है, एक समय था कई बार किसानों की फसल बेमौसमी मौसम के कारण और ओलावृष्टि के कारण खराब हो जाती थी। किसानों के पास अपनी फसल बीजने के लिए भी कई बार पैसा नहीं रहता था। आज किसान सम्मान निधि के रूप में कम से कम किसान अपनी फसल के लिए जो बीज है उसको समय पर उन्नत किस्म का बीज ले सकता है और अपने कृषि उपकरण ले सकता है।
क्या आय दुगना
देष्टा जी बार बार मांग उठती रही है कि आयात शुल्क बढ़ाया जाना चाहिए, सेब की जो बाहरी देशों से आ रहा है उस पर आयात शुल्क बढ़ाना चाहिए, लेकिन वो बढ़ाने की जगह कम किया जा रहा है, जिससे बागवानों का नुकसान हो रहा है। अभी तक उस दिशा में कोई प्रयास नहीं किए गए हैं।
आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया।
सर जी कांग्रेस का आरोप है कि आजकल तो आप जानते ही हैं स्टोर वाले सेब का क्या रेट चल रहा है।
जी।
आरोप है कि एक तो अवैध रूप से आयात हो रहा है, दूसरा जो है आयात शुल्क नहीं घटाया गया, तो केंद्र की सरकार इसमें फेल हुई है।
देखिए, आपको ध्यान होगा, तीस प्रतिशत से पचास प्रतिशत करने में भारतीय जनता पार्टी का सहयोग रहा है। स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किसानों और बागवानों के लिए इस विषय को आगे बढ़ाया। और आपको यह भी ध्यान होगा कि डब्ल्यूटीओ में जब माननीय आनंद शर्मा जी कॉमर्स मिनिस्टर थे, उन्होंने डब्ल्यूटीओ के साथ एक पत्र साइन किया है। उसकी कॉपी आपको इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी हमारे किसान नेताओं और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा दी गई है। और डब्ल्यूटीओ में साइन भारतीय जनता पार्टी ने नहीं बल्कि कांग्रेस ने किया है।
इस समय जो सेब के रेट आपको मालूम ही है क्या चल रहे हैं, उसके लिए किसे जिम्मेदार समझते?
देखिए, जिस तरह से स्टोर का सेब मैं मानता हूँ कि आज के समय में रेट ठीक नहीं मिल रहा है, इसमें भारतीय जनता पार्टी का कोई दोष नहीं है, परंतु भारतीय जनता पार्टी ने समय समय पर केंद्र सरकार के समय समक्ष अपनी समस्याएँ रखी है कि इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई जाए। केंद्र सरकार के समक्ष ये मामला विचाराधीन है। निश्चित रूप से जब मोदी जी अब प्रधानमंत्री बनेंगे और आने वाले समय में हम इस विषय को रखेंगे, निश्चित रूप से मोदी जी इस समस्या का भी समाधान करेंगे।
तो अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री तो है।
अच्छा, आजकल आचार संहिता है, आचार संहिता के बाद निश्चित रूप से इस विषय को उठाएंगे।
नहीं, इससे पहले। ठीक है।